सिवनी जिले के धुमाओं में युवक की हत्या की घटना सामनी आई है यहां कमला गार्डन में विवाहत समहरों कायुजन चल रहा था इसी दुरान नाचने के दुरान विवाहत हो गया जिसमें एक युवक पर दो नाबाले को ने चाकू से हमला कर दिया गंभिरूप से घाल युवक की जबलपूर ले जाते समय मौत हो गई वही मौकी पर पहुची धुमाओं पुलस ने तुरित कारवाही करते हुए दोनों बाल अपचारियों को हिरासत में लेकर पूचता चुरू करती है किस स्टेज में कारवाही की गई कर रात में कमला गाड आञे लान में एक शाधी चल ले थी तो वहां पर साधि के दवरा में अर्जयु नहीं रख लड़के से उस दो लड़कों का विवाद हुआ है दोनों बालक अपचारी बालक अलप यह यह हैं मही पास में उनके पास जो भी चाकू था, उससे उनको चाकू मार दिया, जिससे चाकू से इकमभी रूप से उपाहल हो गया, उसको तद्काल जबल पूटले के लेकिन उसका अभी उस समय पहरे निगन हो गया, दोनों अपचारी बालकों को अब रच्छा में किया गया है, औ और घटना एक मामली से साधी में मामली से विवात हुई है और घटना की तकीकात की जा रही है